shreephal news परिवार की प्रस्तुति। shreephal news।
दिनेश जी खोड़निया के आगामी कार्यक्रम। धार्मिक श्रीफल परिवार के राष्ट्रीय अध्यक्ष है दिनेश जी खोड़निया। कर्नाटक, महाराष्ट्र व मध्य प्रदेश कार्यक्रमों हेतु रवाना। श्रवण बेलगोला में राष्ट्रीय व्यवस्था कमेटी की बैठक में भाग लेंगे। अगले वर्ष कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में आयोजित होने वाले विश्व प्रसिद्ध भगवान बाहुबली के महामस्तकाभिषेक की तैयारियों के लिए एक फरवरी को राष्ट्रीय व्यवस्था कमेटी की बैठक में भाग लेने श्री समाज के अध्यक्ष और धार्मिक श्रीफल परिवार के राष्ट्रीय अध्यक्ष दिनेश जी खोड़निया, मुनि सेवा समिति के अध्यक्ष सुरेश जी संघवी, दशा हुमड़ युवा महासभा के अध्यक्ष प्रवीण जी घोड़ा, दिगंबर महासभा के अध्यक्ष सुंदर की डागरिया आज बंगलुरु के लिए रवाना हुए। दिनेश जी खोड़निया 2 फरवरी को बांसवाड़ा में श्री समाज के परम सलाहकार इंदर मलजी जैन एवं महासचिव कांतिलाल जी खोड़निया, राजेंद्र जी पंचोरी के गृह प्रवेश कार्यक्रम में भाग लेकर शाम चार बजे योगेंद्र गिरी सागवाड़ा के पास निर्मित होने वाले रामद्वारा में पूज्य उत्तम स्वामी जी के सानिध्य में होने वाले शिलान्यास समारोह में हिस्सा लेंगे। अध्यक्ष जी कार्यकारिणी संरक्षक मंडल, सलाहकार मंडल के माननीय सदस्यों के साथ तीन फरवरी को पारसोला में परम गुरुदेव आचार्य सुनील सागर जी के सानिध्य में आयोजित भव्य अणत उद्यापन विधान एवं आचार्य श्री के ग्यारहवें आचार्य पद पदारोहण समारोह में भाग लेंगे। कार्यक्रम में समाज के पदाधिकारी, पंच युवा व महिला महासभा सहित सभी समितियों के कार्यकर्ता उपस्थित रहेंगे। अध्यक्ष जी चार व पांच फरवरी को मध्य प्रदेश की पुष्पगिरी तीर्थ क्षेत्र पर आचार्य पुष्पदंत गुरुवर व मुनिश्री पूज्य सागर जी के सानिध्य में आयोजित लघु पंच कल्याणक प्रतिष्ठा समारोह में भाग लेंगे। पुष्पगिरी कार्यक्रम में अखिल भारतीय कांग्रेस के सचिव ताराचंद जी भगोरा, समाज के महासचिव अशोक जी जैन, युवा महासभा के अध्यक्ष प्रवीण जी घोड़ा, महिला महासभा की अध्यक्ष प्रेरणा जी शाह, ट्रस्टी नरेंद्र जी शाह, संरक्षक उषा जी खोड़निया, सीमा जी जैन भी उपस्थित रहेंगी। अध्यक्ष जी 6 फरवरी को महाराष्ट्र के मांगी तुंगी में विश्व की सबसे ऊंची भगवान आदिनाथ भगवान के मस्तकाभिषेक में सपरिवार मुनि सेवा समिति के अध्यक्ष माननीय सुरेश जी संघवी परिवार के साथ पूजा अर्चना करेंगे। shreephal news के लिए राखी जैन की रिपोर्ट।